Hello guys, welcome to technical PR channel. और आज के इस वीडियो में आपको सिक्स न्यू हिडन फीचर्स बताने वाला हूँ W26 smart watch के लिए। तो अभी मेरे पास है W26 smart watch और अगर आपके पास W26 हो या फिर W26 plus हो या फिर W26 plus Pro हो तो ये जो फीचर्स है या फिर ये जो नई हिडन सेटिंग्स है ये 100% आपकी SMARTWATCH के अंदर वर्क करेगी और ये आपको 100% नहीं पता होगी। तो इस वीडियो में मैं आपको सब बताने वाला हूँ, पर उससे पहले चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना और बेल आइकन प्रेस करना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, और वीडियो को लाइक ज़रूर से कर लेना अगर अच्छा लगे तो, पर सब्सक्राइब करना मत भूलना, सब्सक्राइब अच्छे से कर लेना, सभी मिलके कर लो, कर लो, फटाफट कर लो, कर लिया। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पहले हिडन फीचर की। तो सबसे पहला हिडन फीचर ये होने वाला है कि ज़्यादातर हमारे जो कॉन्टैक्ट्स होते हैं तो कॉन्टैक्ट्स के अंदर यहाँ पे आपको सर्च करने में बहुत दिक्कत आती है। तो उसके लिए आप ऐसा कर सकते हो कि यहाँ पे इस तरफ स्वाइप करो, तो इस तरफ स्वाइप करके क्विक सर्च ऑन हो जाता है और यहाँ पे आपको जो भी नेम के पर्सन को ढूंढना हो उसका नेम का फर्स्ट लेटर आप इस पे क्लिक कर दो। जैसे कि यहाँ पे बाई चांस मेरे को कोई ऐसा चाहिए पर्सन जिसका नेम एफ से चालू होता है, तो यहाँ पे सबसे पहले इस तरफ स्वाइप करूंगा और उसके बाद यहाँ पे एफ को ढूंढूंगा और उसके बाद एफ पे क्लिक करूंगा तो एफ से जिसका भी नाम चालू होता है वो आ जाएगा। तो इस तरीके से क्विक सर्च की मदद से आप इस SMARTWATCH के अंदर कॉन्टैक्ट्स को आराम से ढूंढ सकते हो। आप में से बहुत सारे लोगों को ये फीचर नहीं पता होगा, इसलिए मैंने बता दिया। और उसके बाद अगर बात करें नेक्स्ट फीचर की, तो नेक्स्ट फीचर होने वाला है अलार्म से रिलेटेड। तो एक बार अलार्म्स को चेक कर लेते हैं। तो अलार्म्स के अंदर आप जनरली यहाँ पे आते होंगे, ऑन ऑफ करते होंगे और आपको लगता होगा कि हम एक टाइम पे एक ही अलार्म सेट कर सकते हैं, पर ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर आप चाहो तो एक टाइम पे 5 से 10, इनफैक्ट 15-20 अलार्म्स भी सेट कर सकते हो। तो एक से ज़्यादा अलार्म सेट करने के लिए सबसे पहले तो आपने कोई भी एक अलार्म तो सेट कर ही रखा होगा, उसके बाद आपको इसमें ऊपर की तरफ स्वाइप करना होगा। जैसे कि यहाँ पे मैं इसमें ऊपर की तरफ स्वाइप करूंगा तो यहाँ पे न्यू अलार्म ऐड करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ से मैं कुछ और टाइम पे नया अलार्म सेट कर सकता हूँ और ये भी ऑन हो जाएगा और ऊपर वाला भी ऑन हो जाएगा। और अगर आपको और भी ज़्यादा अलार्म सेट करने हो तो इस तरीके से आप ऐड कर सकते हो। तो ये फीचर भी बहुत सारे लोगों को नहीं पता था, तो मैंने सोचा बता देना चाहिए। और ये फीचर बहुत सारे लोगों के लिए यूजफुल हो सकता है, क्योंकि एक अलार्म पे तो कोई नहीं उठता है, तो फिर समझ जाओ। तो नेक्स्ट हिडन फीचर होने वाला है कि इसके नोटिफिकेशन पैनल के अंदर हमको बैटरी के सिर्फ बार्स देखने को मिलता है, हम परसेंटेज नहीं देख सकते हैं। तो परसेंटेज देखने के लिए आपको एक वॉच फेस बताता हूँ।
तो जैसे कि ये वाला जो वॉच फेस है, इसके अंदर यहाँ पे आपको परसेंटेज देखने को मिलेगा और अभी सच में इसकी बैटरी बहुत कम है, इसलिए ज़ीरो परसेंट नज़र आ रही है, कभी भी स्विच ऑफ हो सकती है, होपफुली वीडियो के बीच में ना हो। तो यहाँ पे आप परसेंटेज देख सकते हो, अगर आपको परसेंटेज देखना हो बैटरी का तो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो थर्ड हिडन फीचर होने वाला है इस वॉच फेस से रिलेटेड। अब हम बात करते हैं फोर्थ हिडन फीचर की, जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर आप नॉर्मली कॉन्टैक्ट्स के अंदर चेक करोगे तो आपको आपके कॉन्टैक्ट के नेम शो होंगे, पर अगर आपको मैं एक सीक्रेट कोड बताता हूँ बहुत अच्छा सा, अगर आप उस सीक्रेट कोड को यूज़ करोगे तो कॉन्टैक्ट्स पूरा चेंज हो जाएगा, जैसे कि double nine three six four double six double three hash. तो ये I think fourth, fourth वाली हिडन सेटिंग है, तो फिर वो बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको जाके इंजीनियरिंग मोड ऑन होगा। अगर आपको आपसे कोड मिस हो गया हो तो उसके लिए सॉरी, आप एक काम करना, वीडियो को पीछे करके देख लेना। और यहाँ पे आपको बी क्यू बी मोड को जाके ऑन कर देना होगा। तो इसे मैं ऑन कर चुका हूँ। अब आप कॉन्टैक्ट्स के अंदर चेक कर सकते हो कि यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट शो नहीं होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे कुछ और शो हो रहा है। तो फिर बी क्यू बी मोड को ऑन करने के बाद ये सारी चीज़ें शो होती है। तो ये चीज़ भी आपको 100% पता नहीं होगी। अब अगर आप पूछो कि वापस कॉन्टैक्ट्स कैसे लाए, तो उसके लिए आपको वॉच को रीसेट करना होगा, उसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। या तो B Q B mode off कर दो तो भी आपके जो कॉन्टैक्ट्स है वो वापस आ जाएंगे। उसके बाद अगर हम बात करें फिफ्थ सीक्रेट सेटिंग की, तो उसके लिए हमको ऑन करना होगा कैलेंडर। तो कैलेंडर ढूंढ लेता हूँ एक बार मैं। तो फिफ्थ, फिफ्थ सीक्रेट सेटिंग ये होने वाली है कि कैलेंडर जो होता है उसके अंदर जनरली हम यहाँ पे आके डेट को चेक कर लेते हैं और उसके बाद अगर सेट करने की इच्छा हो तो यहाँ पे जाके क्लिक करके और इसके ऊपर सेट कर लेता है। बट आपको एक बात पता है कि नहीं पता कि हम यहाँ पे इसके ऊपर अप या डाउन स्वाइप करके नंबर्स को भी चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपको जैसे कि जानना हो कि आज जैसे कि है 28, तो मेरे को जानना है कि थर्टी फर्स्ट को कौन सा डे होगा, तो थर्टी फर्स्ट पे मैं जाके डायरेक्टली चेक कर सकता हूँ कि फ्राइडे होगा। तो ये बहुत ज़्यादा यूजफुल फीचर है और बहुत सारे लोगों को नहीं पता, क्योंकि बस वो प्रेजेंट डेट चेक कर लेते हैं और यहाँ से चाहे तो चेंज कर लेते हैं, पर किसी को नहीं पता कि यहाँ पे अप या डाउन आप स्वाइप करके भी चेक कर सकते हो कि क्या डेट है। तो इस तरीके से ये फीचर बहुत ज़्यादा यूजफुल हो सकता है और आप अप या डाउन करके डेट को चेक कर सकते हो। आप कमेंट करके बताना ये फीचर आपको पता था कि नहीं, और अगर नहीं पता था और मैंने बताया तो लाइक कर दो, कर दो, ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा है। तो उसके बाद अगर बात करें नेक्स्ट और लास्ट हिडन फीचर के, आ, वैसे तो मैंने सिक्स हिडन फीचर की बात की थी, बट सेवन बता दूंगा, एक बोनस हिडन फीचर आपके लिए, क्योंकि आप एंड तक वीडियो को देख रहे हो।
तो बस समझ जाओ, आपके लिए दो हिडन फीचर्स और बताने वाला हूँ। तो एक हिडन फीचर होने वाला है, यहाँ पे जाके पेडोमीटर के अंदर हम जनरली जो होता है यहाँ पे स्टेप्स, कैलोरीज और बीपीएम और स्पीड चेक करके इसको बंद कर देते हैं, बट आपको नहीं पता होगा। इसके अंदर भी अगर आप अप की तरफ स्वाइप करोगे, यहाँ पे ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो आपको किलोमीटर भी शो होंगे। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि बस ये देख के ओके ओके बैक, बट ये जो फीचर है इसके अंदर अवेलेबल है जिससे आप किलोमीटर भी चेक कर सकते हो। तो W26 पर्टिकुलरली मेरे को सबसे अच्छी इसलिए लगती है क्योंकि इसके अंदर फीचर्स के साथ साथ इसमें ज़्यादातर जो एप्लीकेशंस है उसके अंदर स्वाइप अप और स्वाइप डाउन का ऑप्शन है और सबके अंदर बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन दिए हुए हैं। बाकी सारी वॉचेस के अंदर ये फीचर्स नहीं मिलते हैं, पर पर्टिकुलरली जो W26 सीरीज है उसके अंदर ये फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ज़्यादातर एप्लीकेशन के अंदर अप या डाउन स्वाइप कर करके देखो, कुछ ना कुछ नया फीचर देखने को जरूर मिल जाएगा। आप डायरेक्टली चेक मत करो। और लास्ट में आज का बोनस फीचर जो होने वाला है, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देख सकते हो तो एक बार अच्छे से फोकस करता हूँ मैं, तो आप ध्यान से देख सकते होंगे कि बबल्स आ रहे हैं मेरे जो एप्लीकेशन है उसके पीछे। जनरली ये बबल्स नहीं आते हैं, बट ये बबल्स कैसे आ रहे हैं उसकी सेवन सीक्रेट हिडन सेटिंग बताने वाला हूं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले W26 smart watch के अंदर ये वाला वॉच फेस जो है ये सेट करना होगा और यहाँ पे जाके थीम टू पे क्लिक कर देना तो फिर ये आ जाएगा। एक बार आपको थीम वन करके बताता हूँ। थीम वन के अंदर पीछे ब्लैक आएगा, कुछ भी ऐसा डॉट डॉट नहीं आएगा ब्लू कलर का। और जैसे ही थीम टू करोगे, थीम टू करने के बाद यहाँ पे ब्लू कलर के डॉट्स आने लग जाएंगे और इसकी स्मार्ट वॉच की थीम चेंज हो जाएगी। तो ये भी बड़ा कमाल का हिडन फीचर है और इसकी मदद से आप W26 को अच्छी तरीके से सेट कर सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, आपको बहुत सारे हिडन फीचर्स बताए। कमेंट करके ज़रूर बताना इनमें से कौन से आपको पता थे और कौन से नहीं पता थे। अगर नहीं पता थे और मैंने बताया और कुछ यूजफुल निकला वीडियो तो फिर कर देना लाइक और सब्सक्राइब, सब कुछ कर दो, शेयर कर दो ज़्यादा से ज़्यादा और अपना सपोर्ट बनाए रखो। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।